वेलो चेट्रिन वेलकम टू असाय एजुकेशन आज हम करेंगे आरबी एसी की छटे क्लास की संसिल की गितार रंजनी का चोथा चैप्टर अकारांत नपंसक लिंग शब्द प्रयोगा तो इसकी हम करेंगे एक्सरसाइज तो आईए देखते हैं कि आपका जो पहला प्रिश् लिखेंगे मंदिरम दूसरा दर्वाजा बना हुआ है तो हम लिखेंगे द्वारम फिर फूल बना हुआ है तो हम लिखेंगे पुष्पम तो नपंसक लिंग के जो रूप हैं वो आप एक याद कर लिजे बाकी सब एक जैसे चलते हैं जैसे पुस्तकम पुस्तकानी उसी त तरह से रूप बनेंगे अगला है नारियल बना हुआ है तो लिखेंगे नार केलम और फिर है दूर दर्शन तो हम लिखेंगे दूर दर्शनम और उसके बाद रेल गारी बनी है तो हम लिखेंगे रेल यानम तो यहां पर हम पहले में क्या लिखेंगे मंदरम दूसरे में पुश्पम चोत्य लिखेंगे नारकेलम पांच में लिखेंगे दूरदर्शनम और छते में लिखेंगे हम रेल यानम रेल गाड़ी तो जो दूसरा कोश्चन है उसमें आपको चित्र को देखना है और उचित बचनों का प्रियोग करना है तो पर एक बचन में आपको लिखना है एक बचन दुई बचन में दुई बचन और बहु बचन में आपको बहु बचन का प्रियोग करके यहां पर लिखना है तो जैसे फॉल के रूप चलते हैं और अनेक पहिए, आगे बना हुआ है मुकुट, तो हम लिखेंगे मुकुटम, मुकुटे, मुकुटानी, एक मुकुट, दो मुकुट, अनेक मुकुट, यह बहुत से मुकुट, अगला बना हुआ है कंगा, तो हम लिखेंगे कलकतम, कलकते, कलकतानी, एक कंगा, दो कंगे, अ किल्कते कर्कतानी थार्ड कोशन इसमें आपको चित्र को बरीको देखा उचित रिप्षपँ क्लिया लगानी है थाम प्रीटों पर कर्पी ऐखंग दिन अ長 भवचत ौरूनि पर उन न अन्ति हम्पे तो पुषपम村 पर खेलता है वेजने फलम फले यह क्या है दूई बचन है तो इसी तरह हम क्या लिखेंगे यहां पर दूई बचन लगाएंगे तो जैसे पढ़ती पढ़ता पढ़नती होता है एक बचन में पढ़ती दूई बचन जो होता है उसमें पढ़ता होता है तो यहां पर हम लिखेंगे बैजने ब्रहमता दो पंके घूमते हैं तो पहले में हम लिखेंगे फलानी पतंती पुश्पम के साथ बिकसती बैजने के साथ ब्रहमता आपका जो चौता कोश्यन है उसमें आपको रिटिस्थानों की पूर्ति करनी है तो आपको जो एक्जामपल दिया गया है उसी के इसी तरह आपको फल के बनाने हैं फलम दिया हुआ है तो फलम फले फलानी बिमानम बिमाने बिमानानी आसनम आसने आसनानी मंदरम मंदरे मंदरानी सोपानम सोपाने सोपानी सोपानानी तो पहले में क्या बना फलम फले फलानी फिरम ने बनाया बिमानम बिमाने बिमानानी आसनम आसने आसनानी मंदरम मंदरे मंदरावे सोपानम सोपाने सोपानानी अब का जो पांचमा कोश्चन है उसमें आपको उचित जो बचन है बो लिखने है तो पहला है पत्ती पत्ता पतंती है आपको एक्जामपल दिया गया है इसी तरह से आपको बनाने है, जैसे पढ़ती, पढ़ता, पढ़नती होता है, उसी तरह से सारे रूप चलते हैं, तो यहाँ पर है पत्ती, पत्ता, पतंती, तो बिकसती, बिकसता, बिकसंती, ब्रमती, ब्रमता, ब्रमती, हस्ती, हस्ता, हसंती, अस्ती, इस्ता, संती, नमती, तो इसी तरह से रूप चलेंगे जैसे पटधातु के चलते क्यों हैं उसमें आको क्या करना है कोश्टक में जो Negro पत दिये ग novamente मैसे चुनकर रख्रितिस्थानों की और करनी है तो आपको देखना है कि जो शब्द है कोश्चनी सबस 무尬 कॉन से बचन का है वह वह सैंदो सोहरो है शोटम में का है एक भाँ सब्चन है तो यह लिक्षेंगे चलती जो बैल गारी है वह क्या होता है चलती है मित्रे तो फलंफले तो यह दूज्टे पट्ते हां आग अच्छता वृत्त कानी में लिखेंगे संती अगला है पणी पत्ते एक बेड़ा एक भछन हम लिखेंगे पत्ती पत्ता गरता है बैस नानि ये क्या है बहु वचन है फर VISTA फले फलानी सोम लिखेंगे ब्रमंती पंक्य गूमते हैं तो शक्टम चलती मित्रे आघच्छता फुस्तकारी संती बहु नमप Oxford और बैसनानी ब्रमंती आपका जो साथ मोश्यнет है उसमें आपको क्या करेणा है कोष्ठक में जो शब्द दिये गए हैं तो उनका सही तरह से उचित बचनों का प्रयोग करके लिखना है तो पहला जो आपका अग्सांपल दिया गया है उसमें लिखा गया है फलम पत्तहा लिखा हुआ है और ब्रैकेट में लिखा हुआ है फलम तो पत्तहा क्या है दुतिया विवक्ति है तो हमें फल की भी दुतिया विवक्ति लिखनी होगी तो फलम फले तो हमें लिखना होगा फले पत्तहा जैसे पढ़ती पढ़ता होता है वैसी पत्ति पत्तहा हो आम फिरेखता है उपनेत्रम होते हैं तो उपनेत्रम किया हभो घ्रश्मा है ब्र 26 नम लिक्षा है तो हम कमले कमल भीक्सता स्वाल रेल गारे ँद मुझन कोड़ते हैं एक उना रीओ नास्ति यहां पर क्या है मैं रॉग पहु दो तो पहले में आएगा उपनेत्रम दूसरे में आएगा बैजनानि, तीसरे में आएगा कमले, चौते में आएगा रेलियानम, और पांच में में आएगा सो पानाणी, और आपका जो हाऊ को ऑणितन नहने हैं बोल देना नहीं्तों धलानेहें पर दो चश्मे हैं तो हम लिखेंगे उपनेत्रे दो चश्मे चाता कितना है एक है तो हम लिखेंगे छत्रम चाता पुस्तके बहुत सारी है तो हम लिखेंगे पुस्तकानी अनिक पुस्तके फेरेल गाड़ी है तो हम लिखेंगे रेल यानम सीरिया है तो हम लिखेंगे सोपा और यहां पर हमारा जो चैप्टर है वो खतम हो गया तो आप अच्छ समझ से समझ कर याद कर लीजे और हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना मत भूलिए थैंक यू